Welcome to my channel Inspire Pharma. तो पेश हूँ आज आपके सामने एक बहुत ही नॉलेजेबल एंड इंफॉर्मेटिव कंटेंट पे वीडियो को लेके। तो आज की वीडियो में हम बेसिकली डिस्कस करेंगे, मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपके साथ कुछ रिसेंट वैकेंसीज को शेयर किया था जो कि MPPSB board की तरफ से रिलीज हुई थी, means MP employ selection board की तरफ से रिलीज की गई थी मध्य प्रदेश भोपाल की साइड पे। तो अपनी लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था उसमें कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है, क्या उसकी एलिजिबिलिटी रहेगी, क्या उसमें एज लिमिट रहेगी, प्रॉपर जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में हमने उस वीडियो में बात की थी। स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट भी उसमें हम मैंने बताई थी। तो आज उसी टॉपिक से रिलेटेड, उसी नोटिफिकेशन से रिलेटेड मैं इस वीडियो में अपनी आपके सामने उस एग्जाम से रिलेटेड सिलेबस को लेके अपनी वीडियो को सा-, आपके सामने शेयर करूंगी। तो चलिए करते हैं स्टार्ट अपनी इस वीडियो, वीडियो को without any further delay. Let's get started. तो सबसे पहले हम बात करेंगे, जैसे मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि इसमें फार्मासिस्ट के रिगार्डिंग 103 वैकेंसीज है, मींस 103 वैकेंसीज है, जो कि बहुत ही ह्यूज नंबर ऑफ वैकेंसीज देखी जा रही है। तो सबसे पहले इसमें हम बात करेंगे मेजर कितने टॉपिक्स में से, कितने सब्जेक्ट्स में से आपको जो एग्जाम है वो देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आपका आ गया सामान्य ज्ञान मीन सोशल स्टडी, उसके बाद हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स आएगा, उसके बाद आपकी साइंस आएगी, फिर उसके बाद आपकी आएगी सामान्य अभिरुचि मीन्स जो आपकी जनरल नॉलेज है, जो, जो जैसे आप एग्जाम को फिल करोगे तो आपके पास सारी जो भी इस टाइम पे चल रहा है उस, उसके रिलेटेड करंट अफेयर्स के लिए भी आप, आप अपडेट होने चाहिए, और साथ ही साथ जो हमारे जैसे हिस्ट्री होगी, कुछ भी ऐसी चीज़ है जिसके बारे में आपको नॉलेज होना ज़रूरी है अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बैठ रहे हो तो, तो उसके बारे में आपको पता होना कंपल्सरी है। तो ये जो मैंने, ये जो मैंने आपको छह सब्जेक्ट्स बताए अभी लाइन वाइज, उसमें से आपको 25 मार्क्स का एग्जाम देखने को मिलेगा। उसके अलावा जो आपके 75 मार्क्स में टोटल एग्जाम रहेगा 100 मार्क्स का, तो जो उसके अलावा आपके 75 मार्क्स का एग्जाम होगा वो एक टॉपिक में से आएगा। जैसे जो भी आप वैकेंसी को फिल करते हो, जैसे सपोज आप फार्मासिस्ट की वैकेंसीज के लिए अप्लाई करते हो तो आपको आपकी फार्मेसी स्ट्रीम से रिलेटेड उसमें 75 मार्क्स के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अगर आप नर्सिंग के लिए फिल करते हो तो नर्सिंग के अकॉर्डिंग मिलेंगे। ज-, वही जैसे आप जिस भी डेजिग्नेशन और पोस्ट के लिए फिल करोगे उसके अकॉर्डिंग ही आपको उसमें क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे 75 मार्क्स में। तो जैसे कि आप सबको पता है कि मेरा inspire pharma चैनल फार्मेसी के रिले-, रिलेटेड हर चीज़ के लिए अपडेशन आपको टाइम टू टाइम देता रहता है। तो वैसे ही इस वैकेंसी, इस नोटिफिकेशन में से भी हम फार्मेसी के लिए जो आपका सिलेबस रहेगा, पर्टिकुलरली जो टॉपिक्स रहेंगे उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, उसके बारे में ही इस वीडियो में हम नॉलेज गेन करेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक आपका जो मेजर रहेगा वो क्या रहेगा, फार्मास्यूटिक्स। फार्मास्यूटिक्स में से आपको बहुत सारे सब टॉपिक्स देखने को मिल रहे होंगे स्क्रीन पे। ये सारे टॉपिक्स में से आपको जो आपका फार्मास्यूटिक्स सब्जेक्ट है मेन, उसमें से क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, जो फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री है उसमें से भी आपको बहुत सारे क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। जैसे इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बहुत सारे हैं, एसिड्स, बेसिस एंड बफर्स, ये सारे जो पॉइंट्स, जो टॉपिक्स जो भी आपके इंपॉर्टेंट है तो इसमें से आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे सल्फ, सल्फर भी आप देख सकते हो यहाँ पे, सल्फर एंड इट्स कंपाउंड्स, ये सारे टॉपिक्स में से क्वेश्चंस मिलेंगे। उसके अलावा फार्माकोग्नोसी, फार्माकोग्नोसी में से भी आपको क्वेश्चंस कुछ देखने को मिल सकते हैं, जैसे अडल्ट्रेशन एंड ड्रग इवैल्यूएशन, इस टाइप के क्वेश्चंस इसमें आ सकते हैं एग्जाम में आपको। उसके अलावा biochemistry and physical, sorry biochemistry and clinical pathology, clinical pathology इसमें से आपको क्वेश्चंस मिलेंगे। जैसे इंट्रोडक्शन टू बायोकेमिस्ट्री, इसमें ये एक मेन टॉपिक दिया हुआ है, लिपिड्स, प्रोटीन्स, इस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं। Role of minerals and waters in life processes, brief chemistry, role of vitamins, ये सारे क्वेश्चंस इसमें इंक्लूड किए जाएंगे। उसके अलावा रहेगा ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहेगा आपके इस एग्जाम में। जैसे स्ट्रक्चर ऑफ सेल हो गया, ब्लड ग्रुप हो गया, कंपोजिशन ऑफ ब्लड होगा, इस टाइप के क्वेश्चन इसमें देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा next one is health education and community pharmacy, इसमें से आपको बहुत सारे जैसे concept of disease, prevention of disease, environment and health, first aid हो गया, जैसे फर्स्ट एड आप क्या दे सकते हो, कंसेप्ट ऑफ हेल्थ से रिलेटेड जो भी आपके इसमें क्वेश्चंस बनेंगे, जैसे चिकन पॉक्स इन्फेक्शन रहेगी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, तो इस टाइप के क्वेश्चंस इसमें देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद रहेगा डिस्पेंसिंग फार्मेसी, इसमें से आपको क्या देखने को मिल सकता है, जैसे लिक्विड ऑरल डोसेज हो गया, dose and doses of drugs, कितनी डोज में आप ड्रग दे सकते हो, डिस, जैसे डिस्पेंस्ड मेडिकेशंस, ये सारे जो आपके टॉपिक्स हैं इस टॉपिक में इन्वॉल्व होंगे। उसके अलावा फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री सेकंड, पहले हमने डिस्कस किया था फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री, तो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री पार्ट टू। तो इसमें आपको जो केमिकल स्ट्रक्चर देखने को मिल सकता है, केमिकल प्रॉपर्टीज देखने को मिल सकती हैं इस टॉपिक में, जैसे फॉर्मुलेशंस ऑफ ड्रग, ये सारा कुछ इस टॉपिक में इंक्लूड रहेगा। Next one is pharmacognosy and toxicology, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा जिसमें ड्रग्स एक्टिंग सारा कुछ ये इन्वॉल्व हो सकता है, इंक्लूड रहेगा इस टॉपिक में। जैसे introduction to pharma pharmacology, scope of pharmacology, pharmacology, ये सारा इसमें बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे। जैसे क्लासिफिकेशन ऑफ ड्रग्स फार्माकोलॉजिकल, ये सा, ये भी इसमें इंक्लूड रहेगा।
drugs, drugs acting on the central nervous system, ये सारे टॉपिक्स इस टॉपिक के अंडर इंक्लूड रहेंगे। तो आई होप मेरी ये वीडियो आप सबके लिए मेरी बाकी वीडियोस की तरह ही बहुत ही इंफॉर्मेटिव एंड बहुत ही नॉलेजेबल रही होगी। तो अगर आप में से किसी कैंडिडेट को इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई ऐसा कैंडिडेट है जो इस टॉपिक्स में से जो सब टॉपिक है उसके, उससे रिलेटेड भी सिलेबस के बारे में इंफॉर्मेशन चाहता है, तो वो अपनी जो कमेंट है वो कमेंट सेशन में मेंशन कर दे, तो मैं डेफिनेटली उस टॉपिक पे, उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट और उस पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो को लेके आऊंगी। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड यूजफुल कंटेंट के साथ। Till then, like, share and subscribe to my official YouTube channel Inspire Pharma. Thank you so much.